बच्चो जिस प्रकार से हमारे शरील के रक्षा हमारी त्वचा करती हैं, उसी प्रकार से पौधों में भी त्वचा पाए जाती है, जो उनके शरील के रक्षा करती हैं। लेकिन प्रशन ये उटता है कि ये त्वचा दिखती कैसे हैं। चलिए इसे देखने के लिए हमें क्रिया कलाब करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए रियो की पत्ती, पेट्रिडेश, पॉर्सेप, स्लाइट, ब्लेट, कवर्सलिप, ग्लिसरिन और पानी। आप रियो की पत्ती को देख सकते हैं। इसकी ये उपरी परत है जो हरे रंकी दिख रहे हैं। और इसकी ये नीचली परत है जो लाल रंकी दिखाई दे रही है। इसके जगे आप दूसरी मानसल पत्तिया भी उपयोग कर सकते हैं। लेकिन बच्चों आपको ध्यान रखना ह होगा जब आप मांसल पत्ती लेंगे तब आप उसे अभिरंजित करेंगे सबसे पहले हम इस रियों की पत्ती को एक दबाव के साथ तोड़ेंगे ताकि इसकी नीचली जिल्ली अलग हो जाए फिर हम उसे ब्लेट की सहाथा से काट लेते हैं और पानी में डाल देते हैं ताकि इसकी कोशिकाय सूख न जाए इसे हम स्लाइट के उपर रखेंगे और इसमें एक बोन ग्लीसरिन की डालेंगे अब हमें स्लाइट को कवर स्लिप से फॉर्सेप और नीडिल की सहाथा से थीरे से ढखना है और बच्चों आपको ध्यान देना है जब आप इसको ढखेंगे तो इसमें हवा के बुलबुले अंदर प्रवेशना करें इसलिए हम इसे धीरे धीरे से ढखते हैं इस प्रकार से मेरी स्लाइट रेडी हो गई है चलिए इसे हम सुक्षमदर्शी में देखते हैं तो सुक्षमदर्शी में जो कोशिकाय दिख रही है वे पौधे की बाहे परत बाहे तवचा या जिसे तवचे उत्तक कहते हैं ये पौधों की रक्षा करती हैं इन कोशिकाओं में अंतिर कोशिकीय स्थान इंटरसेलोस स्पेस नहीं दिख रहा है इसके अलावा इसमें कुछ विशिश प्रकार की रचनाय भी दिख रही है जिसे हम रंद्र कहते हैं इन रंद्रों को दोवरिक आकार की कोशिकाओं घेरे हुए हैं जिसे रक्षी कोशिकाओं कहा जाता हैं और इनका कारे होता हैं वायू मंडल से गैसों का आदान प्रदान करना इसका अलावा इन रंद्रों का काम पानी को वाश्प की रूप में बाहार निकालना भी होता हैं अगर आपको इस प्रकार की कोशिकाओं का समू दिखाई दे तो इस प्रकार की कोशिकाओं के समू को हम तवच्चियों उतक या एपेडर्मल टीशू कहते हैं